हमारे स्वभाव में कई ऐसी आदतें या प्रवृत्तियाँ होती है जिनका हमें पता ही नहीं चलता और वो बहुत समय से चल रही है। दूसरों को भी ज़्यादा पता नहीं चलता, समाज वाले भी इसमें ज़्यादा बंधन या मर्यादा जिन्होंने कायम नहीं की है तो वो प्रचलित हैं समाज में और वो बड़ी घातक हैं। और हमारा वैसा स्वभाव बन गया है, जैसे पानी अपने आप ढलान की तरफ़ जाता है, वैसे ही कुछ खराबियाँ ऐसी है जो हमारे अंदर जन्मजात है, पिछले जन्मों से है, स्वभाव के अंदर है, अंतःकरणों में बैठी हुई है। उनसे छुटकारा पाना बड़ा ज़रूरी है और हमें तो अभी यही पता नहीं कि हमारा ऐसा स्वभाव है और है तो उसका क्या नुकसान है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि हर प्राणी मात्र में, तनधारी में आम तौर पर एक महापुरुषों की बात और उनके सच्चे सेवकों की बात अलग कर दें तो सभी में सभी में ये आदत होती है, हमें अच्छा लगता है कि कोई हमारी स्तुति करे। ये हम कहते किसी को नहीं है, हमें पूरी तरह से इसका भान भी नहीं है। अनजाने में हर आदमी अपनी प्रशंसा सुन के खुशी होता है। और इसी का दूसरा भाग ये है कि अनजाने में हम दूसरों की निंदा किसी न किसी रूप में, थोड़े रूप में, कुछ लोग भले होते हैं वो निंदा नहीं करते, लेकिन पूरा सम्मान न करना या थोड़े दोष को ज़्यादा समझना या किसी के दोष को प्रकट करना या किसी की दोष या ऐसी बात को सुन कर के खुश होना, ये सब निंदा के ही अलग अलग अंग हैं। तो संतों ने हमें सावचेत किया कि ये बड़ी खतरनाक है और इससे हमारा नुकसान होगा और इस आदत को बदलना ज़रूरी है, इससे क्या-क्या नुकसान हो सकता है। तो महापुरुषों ने फरमाया, सत्संग में ये बातें संतों ने हमें समझाई। सतगुरु जगजीवन साहब जी की एक बड़ी सुंदर वाणी है जिसमें इसी हमारे मलिन स्वभाव के ऊपर हमें बोध दिया गया।
साधो अस्तुति जन जग लूटा, गुप्त रहे छिपी मगन मनई माँ भजन के होई न टूटा। खेचत सत सीढ़ी के नीचे गुरु सन्मुख ते हूटा, आय परे मन मोह शहर माँ बांधे भ्रम के खूंटा। पूजत जगत भक्त कई तिनका ध्यान चरण ते छूटा, सुमति में छीन नहीं लय लागत कुमति ज्ञान धरि कूटा। होय निर्वाण निंदा ते साधु अगक्रम जरिबे भूटा, निंदक कर निर्बाह नहीं है जमदूतन परिकूटा। करिके जुक्ति जगत करु बासा जो मक तागा ऊटा, जगजीवन रस चाखि नैन तें,ज्यों मधु माखी घूटा। तो सतगुरु जगजीवन साहब फरमाते हैं संत दया करके कि ये जो अपनी स्तुति या अपनी प्रशंसा, अपनी बड़ाई कोई करे और हमें अच्छा लगे, ये दरअसल में इस तरह से जो सेवक होते हैं, सत्संगी होते हैं, वो भी लूटे जाते हैं। ये प्रशंसा हमें अच्छी लगती है, इसलिए भी प्रशंसा हमारे सामने आ जाती है, या माया हमें ठगना चाहती है, इसलिए जिस किसी को करनी करने में तत्पर देखती है तो दुनिया में उसकी मान बढ़ाई फैला करके भी लूट लिया जाता है माया के द्वारा। संत फरमाते हैं, साधो अस्तुति जन जग लूटा। अस्तुति ने पूरे जगत को लूट लिया है। कोई क्रोध से नहीं लूटा जाए, कोई मोह के परे हो जाए, कोई लोभ को जीत ले, अहंकार पे भी कोशिश करते हैं विजय पाने की या उसको त्यागने की, क्योंकि ये विकार कुछ दिखाई देते हैं, लेकिन स्तुति जो अच्छी लगती है ये दिखाई नहीं देती। कोई स्तुति कर रहा है और हम मन ही मन में खुश तो हो रहे हैं, वो आदमी हमें अच्छा लगता है। अब इतने में ही हमारा, हमारी पूंजी छीननी शुरू हो जाती है, लूट लिया जाते हैं। संत कहते हैं इसलिए करना क्या चाहिए, गुप्त रहे छिपी मगन मनई माँ भजन के होए न टूटा। दुनिया में गुप्त होके रहें। यदि कोई अच्छा कार्य गुरुदेव की कृपा से कहीं वो दया करके बनवा लेते हैं तो उसको सही हमारा आचरण ये होना चाहिए कि उसको छिपाएं, क्योंकि प्रकट होने में वो चीज़ समाप्त हो जाएगी, उसका जो लाभ है वो मट जाएगा, दूसरों के हाथ में चला जाएगा। इसलिए मन में मगन रहे, अपनी दशा को बाहर प्रकट न करे। सतगुरु जगजीवन साहब जी ने तो एक दूसरी बाणी में कहा है कि सार्वजनिक जगह पर जहाँ सत्संग होती है, यानी जहाँ ज़्यादा लोग मिलकर के सत्संग करते हैं, यदि प्रेम की पराकाष्ठा हो, प्रेम खूब गहरा उमड़ा हुआ हो, हमारे बस में नहीं हो, तो आंसू आँख से निकल ही जाते हैं।
लेकिन उस पर बस नहीं है, लेकिन आँसू निकलने से वो बात ज़ाहिर हो जाती है। तो ज़ाहिर होने पर जो है ना उसका असर कम हो जाता है। ज़ाहिर न होने देने की कोशिश करें, एकांत में बैठ कर के रोएँ। और जिनकी बहुत ऊँचे प्रेम की दशा है, उनके ऊपर तो ये नियम लागू नहीं होता। मैंने पहले ही निवेदन किया, एक सच्चे महापुरुष और उनके सच्चे जो उनके प्रिय सेवक हैं, सच्चे गुरुमुख हैं, उनके ऊपर ये नियम लागू नहीं होता। बाकी हम जैसे साधारण नाम मात्र के सत्संगी और बाकी पूरी दुनिया, उन सब पे यही नियम लागू होता है। तो कोई अच्छा काम, कोई अच्छा स्वभाव, कोई किसी तरह का गुण गुरुदेव मालिक दया करके बख्श दें तो कोशिश करें उसको छिपाएँ, उसको प्रकट नहीं करें। जबकि हम तो कोशिश करके प्रकट करते हैं, हम ये कोशिश करते हैं कि ये बात सब जान लें, तो उसमें हमारा नुकसान हमारे भजन का होगा। यदि हम छिपा करके चलेंगे तो भजन के हो ही न टूटा, भजन का टोटा नहीं होगा। जो कमाया है वो हमारा सुरक्षित है। और यदि वो जाहिर हो गई बात, जगत में प्रसिद्धि फैल गई, प्रसिद्धि फैलने के बाद में जो कमाया है उसमें छीजत हो जाएगी। खेचत सत सीढ़ी के नीचे गुरु सन्मुख ते उठा। जो मान बढ़ाई है, जो प्रशंसा है, वो क्या है? सच्चाई के रास्ते पर जो चल रहे हैं, सच्चाई के रास्ते पर एक एक कदम करके ऊपर बढ़ रहे हैं, सीढ़ी के एक एक पायदान को गुरुदेव दया करके तय करवा रहे हैं, तो मान बढ़ाई क्या करती है? नीचे खींच लेती है वापस। वो सत्य की सीढ़ी पर जो चढ़ रहे हैं और दया करके गुरुदेव उस पर अपनी दया का बल देकर चढ़ा रहे हैं, उससे वापस नीचे खींचने वाली ताकत क्या है? मान बढ़ाई। वो सत सीढ़ी से नीचे उतार देगी। और फिर अभी तो कोई अच्छा काम बनता है, बाप जी की प्रसन्नता का काम बनता है, तो वो गुरुमुखता का काम है। और जो मान बढ़ाई में उलझ गए तो गुरुमुखता छूट जाएगी, मनमुखता के दायरे में आ जाएँगे। आय परे मन मोह शहर मा बांधे भ्रम के खूंटा। यदि मान बढ़ाई कोई करता है वो तो हमारे बस में नहीं है। कई बार हम कितना छिपाएँ, क्योंकि प्रेम जो है वो छिपता नहीं है और कोई न कोई सत्य आखिर में जाहिर हो ही जाता है। तो यदि जगत को पता चल जाता है और किसी के गुण प्रकट होने लग जाते हैं तो हम क्या करें? हमारी कोशिश के बाद में भी प्रकट हो सकते हैं, हो तो सकते हैं, लेकिन यदि मान बढ़ाई सुन कर के हम खुश होने लग जाएं, तब तो हम उस धारा में बह गए। और यदि उस मान बढ़ाई को सुन कर के हमें अटपटा लगता है, चिंता होती है कि देखो कैसे ये अब ये मेरी जैसे मेरे के अंदर और हज़ारों दुर्गुण हैं, वो तो इन सामने वाले भाई साहब को दिखाई नहीं देते और ये जो है ना मेरी तारीफ़ करते हैं जिसमें मैंने कुछ किया ही नहीं, जो कुछ हुआ वो तो बाप जी ने दया करके करवाया, अब ये मेरी तारीफ़ करते हैं, मैं इस काबिल नहीं हूँ, इनके सामने किस मुँह से, तो उनको रोना आता है। और ये बात माता जी साहब ने भी दया करके एक बार फरमाई थी कि कुछ बिरले प्रेमी सत्संगी ऐसे होते हैं, बिर सत्संगी में भी कोई से बिरले, कि जिनके सामने यदि उनकी प्रशंसा की जाए, तो माता जी साहब के मुखारबिंद के शब्द हैं, तो उनको रोना आ जाता है कि अब ये देखो मेरी तारीफ़ कर रहे हैं, मैं इस काबिल कहाँ हूँ, मैं तो चौरासी का जीव हूँ, नरक का कीड़ा हूँ, और मेरे मन में कितना मेल छिपा है वो तो दुनिया को जाहिर नहीं होता क्योंकि मैं उसे ढक के रखता हूँ। आय परे मन मोह शहर माँ बांधे भ्रम के खूंटा। अगर मान बढ़ाई को रोकेंगे नहीं, यानी कि हम मान बढ़ाई को सुन कर के खुश होते रहेंगे और हम ये चाहें कि लोग हमारे सामने ये बात करें, और जो बात ये कोई कभी मान बढ़ाई की बात चलती है तो हम सोचते हैं कि ये जो हमारी बढ़ाई की बात चलती है ये अभी तो पाँच दस आदमियों के बीच में हो रही है, अगर ये भाई जो बढ़ाई कर रहे हैं ये इसको और लोगों के सामने भी फैलावें तो कितना अच्छा हो। अब ये जो हमारी कामना है, ये जो है ना, ये मन जो है ना मोह का दायरा बढ़ा रहा है, अहंकार का, अज्ञान का, माया का दायरा बढ़ रहा है, माया का रंग बढ़ रहा है, माया ज़्यादा असर कर जाएगी। इसीलिए संतों ने कहा कि फिर जो है ना इस मोह के दलदल में फंस गए, अज्ञान के दलदल में फंस गए, तो फिर मन उस अज्ञान में से अनेक तरह के दूसरे भ्रम पैदा होगा। और भ्रम में सबसे पहले क्या होगा कि जो अच्छे काम करने वाला कोई सत्संगी है और इस तरह से उसका धन लूटा जाए, उसकी कमाई कोई ठग ले और वो जो है ना भ्रम में अपने आप को बड़ा सत्संगी मानने लगे, तो उसका बहुत बड़ा नुकसान होगा। इसलिए संत दया करके अपने दरबार में निंदा जारी रखते हैं। संतों की, महापुरुषों की दुनिया निंदा करती है। जो सच्चे साध और सच्चे गुरुमुख प्रेमी भक्त होते हैं उनकी निंदा करती है। और गुरुदेव और मालिक चाहते हैं कि हमारी और हमारे प्रेमी भक्तों की निंदा होती रहे, जिससे बचाव होता है। संतों की निंदा से तो संतों का तो कोई काम अधूरा नहीं है, तो उनकी निंदा से तो ये फ़ायदा होता है कि सत्संग के इस बगीचे में अनाधिकारी लोग नहीं आते। दुनियादार, स्वार्थी, मलिन बुद्धि के करामात देखने वाले, पाखंडी, ढोंगी, वो लोग जो है अपने आप ही निंदा सुन करके दूर रहते हैं।
तो संतों और महापुरुषों की निंदा का तो ये फ़ायदा होता है। इसी नाते से अपन ने देखा कि तमाम बड़े संतों की सभी की जगत में निंदा हुई। अपने बाप जी साहब जब नागौर पधारे तो कितनी निंदा और विरोध हुआ। माता साहब ने बाद में जब आश्रम नया बनाने की मौज करी तब और उसके बाद और उसके पहले के समय में कितना विरोध और अपवाद और निंदा हुई। कैसे इल्ज़ाम भी लोग लगा देते हैं। बड़े महापुरुषों के जो आदरणीय हैं, श्रद्धेय हैं, जो परम पूजनीय हैं, उनके बारे में हमारा मन कैसी कैसी गलत धारणाएँ, गलत भ्रम की बातें फैलाता है, लोगों में ज़ाहिर करता है। तो ये तो महापुरुषों का अपनी मौत से होता है, क्योंकि वो चाहते हैं कि सत्संग में छंटनी होती रहे, अनाधिकारी बाहर निकलते रहें, जिससे सच्चे प्रेमियों के अपने उत्थान में, उनके साधना में, उनके भक्ति के रास्ते पर चलने में, उनकी यात्रा में विघ्न न आवे। और <clears throat> जो साधकों की यानी सत्संगियों की, प्रेमी भक्तों की, गुरुमुखों की जो निंदा होती है, उसमें उनका खुद का बचाव किया जाता है कि इसकी कमाई को कोई लूट न ले, ये अपनी प्रशंसा में मन अभी अधूरा है, आधा कच्चा है, अभी पूरा पका नहीं है, तो मन जो है कहीं धोखा न दे दे, इसके इसके खुद के मन के धोखे से इसे बचाने के लिए निंदा करवाई जाती है। निंदा से खोटे कर्मों का दाग भी उतरता है, पाप भी हल्के होते हैं जिसकी निंदा होती है। तो ऐसी कई मौज होती है, इसलिए संत दया करके निंदा करवाते हैं। और यदि जगत में कोई भक्त के तौर पर प्रसिद्ध ज़्यादा होने लग जाए, भक्ति कम की या थोड़ी बहुत की, या बाप जी ने दया करके करवा ली, अब उसकी खूब प्रशंसा होने लगे कि आहा क्या ये तो भाई बड़े ऊंची गति के, साध गति के महात्मा हैं, महापुरुष हैं, इनको कोई लोभ नहीं है, इनके तो देखो इन्होंने सब छोड़ दिया, इनको क्या स्वार्थ है, खूब तारीफ होने लगे। तो संतों ने तो कहा है कि फिर समझ लो उसका चरणों से तो ध्यान छूट जाएगा, फिर जो उसका अपने गुरुदेव के चरणों में अखंड ध्यान लगा रहना चाहिए, जो उस तरफ चलने वाला था, जो सच्चाई के रास्ते पर चलने वाला सत्य का पथिक था, उसका रास्ता भटक जाएगा। पूजत जगत भक्त कही तिनका ध्यान चरण ते छूटा। जगत क्या कहेगा, उनको सच्चा भक्त कह करके पूजा करेगा, पूजा करना शुरू कर देगा, वो भी फिर करवाना शुरू कर देते हैं। कई लोग जो है वो अब चाहे कितने ही बड़े हों, बड़े महापुरुषों के दरबार में, अपने गुरुदेव के दरबार में तो सभी छोटे से छोटे ही होते हैं। फिर वो वहाँ पे बैठ करके अपनी पूजा भी करवाना मंजूर कर लेते हैं, अपने चरण भी धुलवाना मंजूर कर लेते हैं।
आरती भी करवाना मंजूर कर लेते हैं। इससे नुकसान करने वाले को तो कम ही होता है, करवाने वाले का ज़्यादा हो जाता है। तो पूजत भक्त जगत भक्त कई तिनका ध्यान चरण थे, फिर फिर उसका मन लगा रहेगा, कौन मेरी बात मानता है, कौन नहीं मानता, कौन मुझे प्रणाम करने आता है, कौन प्रणाम करने नहीं आता, कौन मुझे उत्तराधिकारी मानता है, कोई नहीं, कौन नहीं मानता, इसी को गिनता रहता है, इसी जलन में बाकी का जीवन नष्ट होता है, ध्यान चरणों से छूट जाता है। सुमति में छीन नहीं लय लागत कुमति ज्ञान दर कोटा। सुमति तो छीन हो जाती है, सुंदर बुद्धि चली जाएगी। फिर चाहे कि लो लगा लेवे, अपने अंतर में गुरुदेव की कृपा उस पर कभी हुई है, अब उस वापस उधर उन्नति करना चाहे, अंदर अपने लगन बढ़ाना चाहे तो फिर संभव नहीं है। मान बढ़ाई में पड़ गया तो फिर जाएगा। तो <clears throat> सुमति बे छीन, सुमति तो छीन हो गई, कमज़ोर हो गई, कम होती जा रही है, लय लगेगी नहीं, लो लगी हुई है वो टूटती जाएगी। कुमति ज्ञान धरिकोटा, और खोटे ज्ञान ने हृदय में अपना अड्डा जमा लिया है, वो अब जो है ना उसके सर को कूटेंगे। मन का ये बड़ा विकार है, मन का ये खोटा स्वभाव है। ये जो ये दशा उनकी है जो सुधरने के रास्ते पर चलने लग गए, गुरुदेव ने कुछ कृपा कर दी और अब वो जो है ना, इसी को जरना कहते हैं। जरना अंग नहीं होने से, वो हजम नहीं होने से वो जाहिर हो गई, या फिर कितना ही छिपाओ कुछ जाहिर हो ही जाती है। तो वो उससे सावचेत नहीं रहे, अपनी प्रशंसा से बचने की कोशिश नहीं की, अपनी प्रशंसा और बड़ाई सुन कर के खुश होते रहे। तो ये दशा आई वापस जो है ना, खोटी बुद्धि ने हृदय के अंदर अपना अड्डा जमा लिया और अब वो जो है ना उसका सुर कूट रहे हैं मन और माया मिलकर के खोटी बुद्धि से। तो ये तो अस्तुति का संतों ने फरमाया, साधो अस्तुति जन जग लोटा। अस्तुति सेवक की जो स्तुति होने लग जाए, जो संतों का सत्संगी है, जो सच्चे महापुरुषों के जन हैं, जो उनके दास हैं, ऐसों को भी स्तुति जगत में लूट लेती है। अब ये बात कपोल कल्पित नहीं है, ये जगजीवन साहब जी के मुखारबिंद के वचन है। अब दूसरा इसी का दूसरा हिस्सा क्या है, अपनी स्तुति से खुश होना। दूसरा उतना ही नुकसान करने वाला, कोई किसी की स्तुति करे ही नहीं, मान लो मालिक दया करे और हमारी कोई स्तुति करे ही नहीं, हमारा विरोध करे, हमारी निंदा करे, हम पर लांछन लगाए, तो हमारा परमार्थी फ़ायदा तो ज़रूर होगा, चाहे हमें वो अच्छी लगे या न लगे।
फ़ायदा तो ऐसे विरोध से, ऐसे निंदा और अपमान से होगा, लेकिन फिर भी एक विघ्न मौजूद है, वो ये है कि हमारी तो कोई निंदा स्तुति, हमारी तो कोई स्तुति नहीं करे, निंदा करे तो हमारा फ़ायदा होगा। लेकिन हम यदि दूसरों की निंदा करना शुरू कर दें या निंदा करने की आदत को छोड़ें नहीं या दूसरे के दोष देखने की आदत हमारी कायम रहे तो भी ठगे जाएंगे। तो संतों ने कहा कि जैसे अपनी मान बढ़ाई से बचना है, वैसे ही दूसरे की निंदा करने से और सुनने से भी बचना है। सब अच्छे हैं, ये अपने मुंह से कहना, फिर अपने अंतःकरणों में इस विश्वास या धारणा को मजबूत करना, यानी ऐसा ही मानना और ऐसा ही दिखना, तीनों बातें ज़रूरी है। क्यों तो किसी की कमजोरी को हम देखें, क्यों उसकी चर्चा सुनें, क्यों उसकी चर्चा कहीं करें। और यदि किसी में कोई दोष है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, दोष किसमें नहीं है। ऐसा कोई इंसान होगा ही नहीं जिसमें दोष नहीं होगा। महापुरुषों की बात अलग है। तो सब में कोई न कोई दोष हैं और हम अपने दोष ढूंढने चाहें तो पता नहीं गिनती पूरी होगी कि नहीं होगी, असंख्य दोष निकलेंगे। इसलिए जो सच्चे साधक हैं वो अपने खुद के दोष देखते रहते हैं और दूसरे के दोष की तरफ ध्यान नहीं रखते। इसलिए सतगुरु कबीर साहब जी ने दया करके फरमाया भी है। अब ये हमारे भले के लिए दिए हुए उपदेश हैं, हम तो इस पर गौर कम ही करते हैं, तो ये हमारा दुर्भाग्य है। साहिब फरमाते हैं, <clears throat> बुरा जो देखन में चला, बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजो आपना, मुझ सा बुरा न कोई। ये है विवेक अंग, अपनी दशा को खुद निरख परख करके चलना। तो जो सच्चे साध हैं वो सोचते हैं कि भाई बुरा देखने की कोशिश करें, तो सामने कई जिन लोगों के बीच में हम रहते हैं वो सब हमारे आसपास के रहने वाले लोगों पर हम विचार करें। तो जो सच्चा गुणग्राही सत्संगी है, जो गुरुमुख है, जो बाप जी को प्रिय है, वो सत्संगी जब विचार करेगा तो उसको बुरा तो कोई दिखेगा ही नहीं। यदि कोई सत्य में ही ऐसी दुर्घटना पूर्ण बात हो गई है कि कोई बड़ी गलती किसी सत्संगी ने कर दी जो सबके ही सामने है, तो लोग कहेंगे ये तो बुरा है, तो वो सोचेगा कि इसमें इसका क्या दोष, मालिक ऐसा ही चाहते होंगे, अनजान में गलती हो गई होगी, किससे नहीं होती, इसको पश्चाताप हो जाएगा। कई बार अनायास कई काम हो जाते हैं, वो उस पर तवज्जो नहीं देगा। लोग कहेंगे तो सुनेगा नहीं, सुनेगा तो एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल देगा।
मन में दरअसल में ही सबको बड़ा मानेगा, भले ही किसी से गलती हो गई हो, लेकिन जो सत्संगी है, जो बाप जी के दरबार में आकर के सुबह चौखट पर सर टिकाते हैं, वो तो बड़े हो गए, वो तो सभी बड़े हैं हमसे। इसलिए अगर बड़े हैं, हमसे बड़े हैं, और हमसे जो बड़े हैं उनकी गलती देखने का हमें अधिकार नहीं है। इसलिए जो सत्संगी हैं वो साध हैं, क्योंकि वो अपने आप को सुधारने में लगे हैं, जो साधना में लगे हैं, जो बाप जी की प्रसन्नता का काम करने में लगे हैं, जो अपने मन से लड़ाई ठानते हैं, वो साध हैं। और ऐसे सत्संगियों की निंदा से हमें बचना चाहिए, दूर रहना चाहिए, क्योंकि आम आदमी की निंदा भी खतरनाक है, तो साधुओं और सत्संगियों की और गुरुमुखों की निंदा बहुत ज़्यादा खतरनाक है। तो होई निर्वाण निंदा ते साधु अगक्रम जरीबे बूटा। अगर इस दूसरे अवगुण से भी बच लें, पहला अवगुण था कि हम हमारी मान बढ़ाई को सुन करके खुश होवें, स्तुति को पसंद करें, तो हमारा बड़ा नुकसान होने की गुंजाइश है, बहुत गलत रास्ता है। और दूसरा ये कि दूसरों की निंदा सुन करके खुश होवें तो भी बहुत बड़ा नुकसान हम कर सकते हैं। खुद जो निंदा करते हैं वो उससे भी ज़्यादा नुकसान अपना कर लेते हैं। तो अगर इन दो बातों से बच गए और फिर सत्संग की, तो थोड़ी सत्संग भी, थोड़ी सेवा भी ज़्यादा फलेगी। किसी के प्रति मन में विरोध नहीं है, सबके प्रति सम्मान भाव है। अब वो सेवा कम करे तो भी अच्छी बात, ज़्यादा करे तो और अच्छी बात, न बन पाए तो घाटे का कोई काम नहीं। सबके प्रति सम्मान का भाव हो और वास्तविक तन से सेवा कम बने कि ज़्यादा बने, दोनों ही लाभदायक बात है। लेकिन यदि मन में दूसरों के प्रति सम्मान नहीं हो और फिर यदि सेवा का काम भी कर दिया बाहर से, तो वो कितना फलेगा। बाप जी अपने कपट को ज़रूर जानते हैं और जगत के सामने भी कपट थोड़े दिन तक के लिए चलता है, फिर तो असलियत जाहिर हो ही जाती है। तो यदि ऐसा सबके इस प्रति सम्मान भाव और अपने को सबसे छोटी छोटा समझ करके सत्संग करे, सेवा करे, तो पाप और कर्मों का दाग और भ्रम ये सत्संग से ज़रूर ज़रूर और जल्दी ही छूट जाएंगे। निंदक कर निर्वाह नहीं है जमदूतन धरिकोटा, क्योंकि निंदक का परमार्थ के रास्ते में निभाह नहीं होगा। ये स्वयं संत फरमा रहे हैं, निंदक का निर्वाह नहीं है, निंदक का निर्वाह निभाह नहीं होगा। उसको बचाएं तो कैसे बचाएं?
संत फरमाते हैं उनको तो भाई जम जो है एक दिन लाते मारेंगे, कूटेंगे, जम के, जम की मार खानी पड़ेगी। इसलिए जगत में रहना तो कैसे रहना, सत्संगी को कैसे रहना, इन दो बातों से तो बचे। करिके जुक्ति जगत करू बासा, बड़ी सावधानी से जगत में जुक्ति के साथ रहे। कई बार उस दरियाव जी महाराज जो रेण में हुए, उनके सत्संग की जो कथा है, जो बापजी साहब ने अपने मुखारबिंद से फरमाई, जिसका कई बार उल्लेख हुआ हुआ है कि जब एक सत्संगी की निंदा होने लगी और वो गुरु महाराज की मौत से और उस सत्संगी के लाभ के लिए हो रही थी, तो उस सत्संगी पर बहुत इल्ज़ाम लगे। प्रकट में लोगों को लगा कि इसने बड़ा भारी गुनाह काम कर दिया, मर्यादाहीन काम कर दिया। लोग थू थू करने लग गए सभी सत्संगी। अब मैं संक्षेप में इसलिए कह रहा हूँ कि कथा कही हुई है, लेकिन इस जगह उसका प्रसंग आ गया कि जुक्ति से कैसे रहें, निंदा से कैसे बचें। तो दरियाव जी महाराज साहब के सत्संग में रेण में ही एक <clears throat> वैश्य समाज के यानी सेठ सेठानी सत्संगी थे, वो भी सत्संग में आते थे। दोपहर के सत्संग में सेठानी जी सत्संग में गई तो वहाँ पे जो है ना, जिस भाई की निंदा गुरु महाराज की मौत से उन दिनों में हो रही थी, तो वहाँ दोपहर में जो दूसरी सत्संगी बहनें आई, उनसे उस सेठानी जी ने सुना कि फलां फलां सत्संगी ने ऐसा काम कर दिया, नाक कट गई गुरु महाराज की, ये तो सारी तो ही नहीं ये करवाते हैं ऐसे लोग तो किसी काम के नहीं, देखो ऐसा काम किया, ऐसा काम किया। तो वो सुन कर के अपने घर आई और शाम को जब सेठ जी घर आए तो वो खाना खिलाते वक्त बोलने लगी कि आज तो मैं सत्संग में गई थी, वहाँ पे क्या चर्चा चल रही है सुना आपने? वो नई बात सुन कर के आई तो बहुत उत्सुकता थी कब सुनाऊं। सेठ जी ने तो पहले ही सुन लिया था, चुप थे। बोला कि क्या सुनाना है, क्या सुन लिया? बोला कि फलां फलां सत्संगी को अपन कितना सम्मान करते हैं, सब लोग उनका आदर करते हैं, उनकी करनी देखी कैसी है, वो तो दो कोड़ी के निकले, उन्होंने तो ऐसा काम किया। सेठ जी खाना खाते खाते कुछ नहीं बोले। बोला तेरे को ये कैसे पता? बोला आज मैं गई थी तो मैंने वहाँ सुना। बोला सुना कि आंखों से देखा? बोला नहीं देखा तो नहीं सुना। किसके मुंह से सुना? कि सारे ही सत्संगी कह रहे थे। और गुरु महाराज ने क्या कहा? गुरु महाराज ने तो कुछ नहीं कहा। बोला तू कितनी नादान है, गुरु महाराज ने कुछ कहा नहीं, तूने कुछ देखा नहीं। सबसे बड़ा प्रमाण तो गुरु महाराज कह दें कि भाई उसने ऐसा गलत काम किया तो माने। तूने अपनी आंखों से देखा होता तो आधा प्रमाण मान भी लेते, आंखों से देखी बात आधी सच होती है। अब लोगों के कहने से अपन इस निंदा वाले काम में क्यों उलझें? इसलिए इस बात को दिल से निकाल दें। अब जो है ना, अगर अपन सबकी उसकी निंदा में शामिल हो जाएंगे सबकी तरह, तो अपना परमार्थी नुकसान बहुत बड़ा होने वाला है। तो सेठानी जी भी ऊंचे दर्जे की सत्संगी थी, जल्दी समझ गई, हाँ ये बात तो सही है, तो अपन क्यों बोलें। अब उसने गलती की कि नहीं की, करी तो कौन सुधारेगा, किसकी जिम्मेदारी है? गुरु महाराज की जिम्मेदारी है। गुरु महाराज स्वयं विराजमान है, उन्होंने सुन लिया, वो पहले से ही जानते थे, वो अपने आप सुधारेंगे। अपने को इस तरह के दूसरों के घर के कचरे को उठा करके अपने घर में लाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये बात सेठानी जी जल्दी समझ गई, बोला अरे हाँ मेरी तो बड़ी गलती हो जाती, मैं तो जो है ना आज इसी, और जब से ये बात सुन करके आई हूँ तब से तो सुमरण करना भूल गई, तीन घंटे हो गए, यही गुनावन चल रही है। बोला अब हुआ तो हुआ तीन घंटे का नुकसान, आगे दिल से निकालो और अपने को इसमें उलझना नहीं। तो ये सत्य घटना है, महापुरुषों के मुखारबिंद से कही हुई है। हमें भी जगत में जुक्ति के साथ रहना है। अब ये सुने तो सुनते तो हम रोज़ हैं कि भाई जुक्ति के साथ रहना चाहिए, लेकिन जुक्ति अमल में इस तरह से लाई जाती है जैसे उन सेठ जी ने सेठानी जी ने लाए। तो संत कहते हैं कि जुक्ति से रहें, अपनी स्तुति और मान बढ़ाई से बचें, दूर रहें। मान बढ़ाई सुन करके, अपनी बढ़ाई अपनी प्रशंसा सुन करके खुश न हो, अपनी निंदा स्तुति से घबराएं नहीं, दूसरे की निंदा स्तुति करें नहीं, किसी और के अवगुण देखें नहीं, अपना मन जो है सुमरण में लगाएं, गुरुदेव के चरणों में लगाएं। कैसे? करी के जुक्ति जगत करु बासा, जो मक तागा ऊटा। मकड़ी होती है, छत के ऊपर जो तार उसके मुंह से लार निकली है, उसका जो तार बना हुआ है उस धागे से लटकी हुई है, उसी के ऊपर वापस उसी को पकड़ करके ऊपर चढ़ने का प्रयास करती है, उसको छत पर जाना है। अपन भी जो है नीचे जगत में उतर करके आ गए हैं, जिस डोरी से उतर करके आ गए हैं उसी डोरी पर चढ़ करके वापस जाना है। अपना ध्यान उधर लगावें। निंदा और स्थिति में उलझ जाते हैं, बहुत हल्की बात है, नुकसानदायक बात है, नीचे उतारने वाली बात है। अपने को उल्टा चढ़ना है, मकड़ी की तरह चढ़ना है, हमेशा ऊपर की तरफ ध्यान रहे। वो अंतर में तार हमारे भी लगा हुआ है, जो मकड़ी का उदाहरण बाहर संतों ने दिया वो ऐसा सुंदर और सर्वांग है कि वह का वही उदाहरण सभी सत्संगियों पर पूरी तरह से सौ प्रतिशत लागू होता है। तो जो मक तागा, जो मक तागा उठा, मकड़ी अपने तागे पर चढ़ करके उल्टी दिशा की तरफ जाने की कोशिश में लगी रहती है, वैसे ही हम गुरुदेव के बताए हुए शब्द की धार या डोर के सहारे ऊपर की तरफ, ऊर्ध्वमुखी होने की तरफ, गुरु महाराज के चरणों की तरफ, गुरु महाराज के दरबार की तरफ जाने का कोशिश करें।
अब ये भेद की बातें कई जगह संतों ने कहीं समझ में नहीं आती। एक कबीर साहब जी का दोहा है, उसको लेकर के कई लोगों ने, कई लोगों ने नहीं, मेरे से तो दो तीन नहीं पूछे, लेकिन समझ में नहीं आता हो। कबीर साहब ने फरमाया है, सात दीप नौ खंड में सतगुरु डारी डोर, डोर पकड़ आवे नहीं तो सतगुरु का क्या जोर। कि सात दीप नौखंड में, यानी इस भवसागर की पूरी रचना में मालिक ने दया करके एक डोर नीचे लटकाई हुई है, जिसको चढ़ करके अपन पकड़ करके ऊपर चढ़ सकते हैं। उस डोर को पकड़ करके हम ऊपर की तरफ बाप जी के चरणों की तरफ जावें ही नहीं तो फिर दोष तो हमारा ही है और किसी का क्या दोष। ये बिल्कुल सरल बात है, लेकिन मेरे से तो जिन्होंने पूछा वो सत्संगी थे दो तीन के, इसका क्या मतलब होता है? मैंने कहा मतलब तो सरल ही है, बाप जी ने तो दया करके यही अपने को समझाया। यही बात सतगुरु जगजीवन साहब कहते हैं कि जगत में तो इस तरह से सावधान होकर के रहे और किस काम में लगे रहे, जो मक तागा ऊटा। मकड़ी तार पकड़ करके ऊपर की तरफ जाती है, वैसे ही अब जो ना उसी शब्द की डोर के सहारे ऊपर की तरफ कोशिश करें, दो दो कदम आगे बढ़ाएं, एक एक कदम आगे बढ़ाएं। जग जीवन रस चाखि नैन ते जो मधुमाखी घोटा। अब ये भाषा चूँकि उधर की यूपी की देहात की भाषा है और संतों की अनुभव वाणी है, इसलिए बड़ी सुंदर है, मीठी है। आम तौर पर सरसरी तौर से देखें समझ में नहीं आते हैं और थोड़ा सा गौर करें तो कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें। जगजीवन रस चाखि नैन ते, जगजीवन साहब कहते हैं कि वो जो अंदर का रस है, जो प्रेम का रस है, उसे चखता रहे, उसे पीता रहे। किससे? नैन से। अब रस तो जबान से पिया जाता है, नैन से कैसे पीते हैं? लेकिन रस नैन से भी पीते हैं। गुरु महाराज के सुंदर छवि का दर्शन जिनको अंदर में होता है वो तो साक्षात अमृत पीते ही हैं, और जिनको नहीं होता है वो ध्यान के द्वारा अपने तवज्जो में, तवज्जो को उधर जोड़ करके गुरुदेव के मनमोहक स्वरूप के दर्शनों के लिए ध्यान की कोशिश करते रहे, वो भी रस पी रहे हैं। थोड़ा अंतर होगा, उनको प्याला भरा हुआ पूरा मिलता है, हमें कुछ कम मिल रहा है, कोई बात नहीं। तो ये आँख से पीना हुआ कि नहीं हुआ? हालांकि आंखें बंद है, अंदर के नेत्रों से तो दर्शन करेगा। तो जग जीवन रस चाखि नैन ते जो मधुमाखी घोटा। जैसे मधुमक्खी होती है वो शहद का भोजन करती है, फलों का रस चूसती है। दुनिया के अपनी पृथ्वी पर जितनी चीज़ें हैं उनमें फलों का रस नहीं, फूलों का रस।
मेरे मुँह से निकल गया, फूलों का रस चूसती है। अपनी दुनिया में जितनी चीज़ें हैं उनमें वैसे तो यहाँ की अपवित्र रचना है, लेकिन इस अपवित्र रचना में कोई पवित्र चीज़ मान ली जाए तो क्या है? वो फूल है और तो क्या है। इसीलिए तो फूल अपने इष्ट के, गुरुदेव के, मालिक के चरणों में अर्पण किए जाते हैं। और क्या अर्पण करें भाई, बाकी सब चीज़ें तो बदबू वाली है। अभी एक ही चीज़ तो अच्छी जिसमें से सुगंध आ रही है, यही अर्पण कर सकते हैं। यही जो हमारे पास चीज़ें उनमें सर्वश्रेष्ठ चीज़ है, इसलिए फूल ही अर्पण किए जाते हैं। तो उन फूलों का रस मधुमक्खी पीती रहती है। इसी तरह से हमारे पास जितने रस हैं, यानी जितने हमें तृप्ति देने वाले, आनंद देने वाले, स्वाद देने वाले पदार्थ या तत्व हैं, उनमें सर्वोच्च और वास्तविक सुख और आनंद और स्वाद उस बाप जी के नाम में है। और नाम अंदर में जो ध्वन्यात्मक शब्द गुंजार कर रहा है वो नाम है। तो जैसे मधुमक्खी फूलों में से रस चूसती है, वैसे ही हम जो है ना उस नाम रस को, अमृत को, उस प्रेम के प्याले को क्यों नहीं पिए, उसी को उसी में तल्लीन रहें, अंतर के अंतर चुपचाप, जगत में जुक्ति के साथ रहते हुए। अब बिल्कुल एक सामान्य बात थी, संतों ने दया करके किस तरह से इसका भेद हमें बताया कि यदि हम अपनी स्तुति से बचें, अपनी बड़ाई सुन करके खुश न हों, अपनी बड़ाई फैले इसकी कोशिश न करें, और जगत में दूसरों की निंदा न सुने, दूसरों की निंदा सुन करके खुश न हो, दूसरों की निंदा अपने मुंह से फैलावें नहीं, और असली काम में लगे रहें, बाप जी के स्वरूप के ध्यान में और बाप जी के नाम के रस को पीने में यदि लगे रहें तो फिर जल्दी ही सत की चीड़ी बाप जी दया करके हमारे लिए सरल कर देंगे। इसी प्रार्थना के साथ विराम।
बलिहारी बलिहारी मारा गुरु देव।
बलिहारी।